हेलो फ्रेंड्स, पिछले कई दिनों से देश भर में एक फिल्म की जोर शोर से चर्चा हो रही है। नाम है the Kerala story. इसमें दिखाया गया है कि कैसे केरल में मासूम लड़कियों का ब्रेन वॉश करके उन्हें आतंकी बनने पर मजबूर किया जाता है। इसी मूवी को लेकर खूब विवाद हो रहा था। इस पर बैन लगाने की अपील की जा रही थी। इन सब के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी फिल्म का जिक्र किया और इसे आतंक पर आधारित बताया। अब बॉलीवुड एक्ट्रेस Kangana Ranaut का भी रिएक्शन आया है। अब Kangana Ranaut भी इस विवाद में कूद पड़ी। उन्होंने अपना रिएक्शन देते हुए कहा, देखिए मैंने फिल्म देखी नहीं है, लेकिन फिल्म को बैन करने की बहुत कोशिश की गई है। मैंने आज ही पढ़ा, अगर मैं गलत हूं तो मुझे करेक्ट करिएगा। हाई कोर्ट ने कहा कि फिल्म पर बैन नहीं लगाया जा सकता। मुझे लगता है कि ये मूवी आईएसआईएस के अलावा किसी के भी बारे में गलत नहीं बता रही है ना। अगर देश की सबसे जिम्मेदार संस्था हाई कोर्ट ये कह रही है तो वो सही कह रही है। आईएसआईएस एक आतंकी संगठन है, ऐसा नहीं है कि मैं उन्हें आतंकवादी कह रही हूँ। हमारा देश, होम मिनिस्ट्री और अन्य देशों ने भी ऐसा ही कहा है। कंगना आगे कहती हैं, अगर आप ऐसा समझते हैं कि वो आतंकी संगठन नहीं है तो जाहिर सी बात है फिर आप भी आतंकी ही हैं। अगर आप सोचते हैं कि एक टेररिस्ट आउटफिट एक टेररिस्ट नहीं है और उसको टेररिस्ट घोषित किया गया है लीगली, मॉरली, हर तरीके से, और आपको लगता है कि वो टेररिस्ट नहीं है, तो फिल्म से ज़्यादा आप एक बड़ी समस्या हैं। आपको पहले ये सोचना चाहिए कि आप जीवन में कहाँ खड़े हैं। Kangana Ranaut ये भी कही कि मैं उन लोगों के बारे में बात कर रही हूँ जो सोच रहे हैं कि ये फिल्म उन पर हमला कर रही है, ना कि आईएसआईएस पर। अगर आपको लगता है कि ये आप पर हमला कर रही है तो आप आतंकवादी हैं। मैं कुछ नहीं कह रही भाई, ये सिंपल मैथ्स है। The Kerala story को लेकर ये कंगना की बात आप सबको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।